इस लिए यहां पर बाद बीवाद नहों इसलिए हमने बाउंसर लगा रखे हैं महंगाई इतनी तरस्त है मोदी जी की राज में अब इस महंगाई के लिए आप खुश समय एक सो साथ रुपया किलो टमाटर भी करा है कोई 50 ग्राम कोई 100 ग्राम ले रहा है टमाटर के लिए यह डर है कि लोग आ रहा है सुनने में कई जगा आ रहा है कि 10 उरुप पांच उपार मांग रहा है आदमी नहीं दे पा रहा है रेट बता रहा है तो वो मार पीट पीम मोदी के संसदी छेतर में बियाइपी बासा हुआ टमाटर लाल भाव इतना बढ़ा कि दुकान पर टमाटर की सुरच्छा में लगे बाउंसर लगाया बोर्ट पहले पैसा फिर टमाटर दूर से देखे छुए नहीं अखिले से यादों ने कर दी टमाटर के लिए जड सुरच्छा की मांग टमाटर लाल भी अब बियाइपी बासा हो गया है आपने बियाइपी की सुरच्छा में शेकोर्टी और बाउंसर देखे होंगे या फिर महंगे सोने चांदी के सोरूम में देखे होंगे क्या कभी किसी ने सोचा था कि टमाटर का भाव इतना बढ़ ज पेचने वाले ने दो बाउंसर सिर्फ इसलिए हायर किये कि वो उन ग्राहकों को महंगे टमाटर से दूर रखें जो इसकी कीमत को लेकर दुकान से मोल भाव बहस करते हैं इसका एक बीडियों भी सामने आया है जिसे सपा मुखिया के लिए सियादों ने सेयर किया है उन्होंन का अहम हिस्सा टमाटर एक सो साथ रूबे प्रती कीलो से भी जादा बिक रहा है इसी बीच बारारसी में सबजी बेचने वाले अजेब होजी ने अपनी दुकान पर टमाटरों की सुरच्छा के लिए दो बाउंसर हायर किये हैं एक वीडियो सामने आया है जिसमें दुकान के सामने दो बाउंसर देखे जा सकते हैं ये बाउंसर दुकान की और बढ़ रहे ग्राहप को रोग देते हैं और उसे हिडायत देते हैं कि टमाटर को दूर से देखे छूने की कोशिस ना करें अजेब होजी से जब इस बारे में बात की गई तो उन्होंने कहा कि बाउंसर हमने इसलिए लगाए है क्योंकि टमाटर की महंगाई आप लोग देख रहे हैं आप लोगों को पता चल रहा होगा कि टमाटर के लिए मार पीट लूट मारा पीटा जा रहा है कई जगहों से घटनाए हुई है हमने टमाटर महंगाया था इसलिए यहाँ पर बाद भी बाद ना हो इसके लिए हमने बाउंसर लगा रखे हैं उन्होंने कहा कि महंगाई से इतने तर्ष्थ हैं कि मोदी जी के राज में अब इस महंगाई के समय में आपको 160 रुपे किलो टमाटर मिलता है कोई 50 गराम तो कोई 100 गराम ले रहा है अजे फौजी की दुकान पर दो पोस्टर भी लगाए गए इन पोस्टरों में लिखा गया है कि पहले पैसा बाद में टमाटर और किर्पिया टमाटर और मिल्च को छुए नहीं इस ख़बर में इतना ही वैसे टमाटर की बढ़ती कीमतों को लेकर आपकी क्यारा है कमेंट में जरूर लिखे इसी तरह कि अन्य ख़बरों के लिए देखते रहिए दे पबलिक एक्सप्रेस का डिजिटल प्लेट फार्ट